दोस्तो अभिमान तब आता है जब हमें लगता है कि हमने कुछ किया है और सम्मान तब मिलता है जब दुनिया को लगता है कि आपने कुछ किया है दोस्तो रोटी पर घी और नाम के साथ जी लगाने से स्वाद और इज़त दोनों बढ़ जाते हैं दोस्तो इंसान जनम के दो वर्स बाद बोलना सीखता है लेकिन क्या बोलना है ये सीखने में पूरा जीवन लग जाता है सही परसंसा दोस्तो सही परसंसा व्यक्ति का होशला बढ़ाती है और अधिक परसंसा व्यक्ति को लापरवा बनाती है अगर जिन्दिगी को दोस्तो अगर जिन्दिगी को हर दिन एक जैसा जीओगे न तो जिन्दिगी बोरिंग लगेगी और अगर जिन्दिगी का हर दिन एक नए नजरिये से देखोगे तो जिन्दगी अच्छी लगेगी दोस्तो अपने आत्म सम्मान के साथ समझोता करके किसी भी रिष्टे को नहीं निभाना चाहिए बता दे आपको इज्जत और सम्मान मांगने से नहीं मिलता दोस्तो ये तो अपने काम और विवार से कमाना पड़ता है दोस्तो एक बार आप पैर पिसलने से तो समझ सकते हो लेकिन जुबान पिसलने से नहीं इसलिए दोस्तो हमेशा सोच समझ के बोलो हमेशा छोटी छोटी गल्तियों से बचने की कोशिश करनी चाहिए क्योंकि इनसान पहाडों से नहीं पत्थरों से ही ठोकर खाता है जब मेहनत करने के बाद भी सपने पूरे नहीं होते तो रास्ते बदलिए सिद्धान्त नहीं क्योंकि पेड़ भी हमेशा पत्ते बदलता है जड़ नहीं दोस्तों जानते हो रिष्टे होते क्या हैं बता दें आपको पहले रिष्टों को प्यार, अपने पन, समर्पन, सम्मान और विश्वास से सिचना पड़ता है फिर रिष्टों में खुशियों के फूल खिलते हैं जो आपको इज़्जत और सम्मान न दे, वो भी आपकी इज़्जत और सम्मान के काबिल नहीं दोस्तो किसी के घर जाओ तो अपनी आखो को इतना काबु में रखो कि उसके सत्कार के अलावा उसी कम्याना दिखे और जब उसके घर से निकलो तो अपनी जुबान काबु में रखो ताकि उसके घर की इज़त और राज दोनों सलामत रहे जो हम दूसरों को देंगे दोस्तो जो हम दूसरों को देंगे वही लोटकर आएगा चाहे वो इज़त हो सम्मान हो या फिर धोका किसी की मदद करने के लिए दोस्तो किसी की मदद करने के लिए धनकी नहीं एक अच्छे मन की जिवरत होती है दोस्तों लोग प्यार के लिए होते हैं और चीजे इस्तेमाल के लिए बात तो तभी विगड़ती है जब चीजों को प्यार किया जाता है और लोगों का इस्तेमाल है दोस्तों सफलता कैसे प्राप्ट की जा सकती है इसे तो हर व्यक्ति जानता है पर सफलता पाने के लिए जो खुद में बदलाव लाना है वो तो कोई करना ही नहीं चाहता दोस्तो सम्मान सभी का करो ये आपके संसकार है लेकिन अपने आत्म सम्मान का ध्यान रखना आपका अधिकार है सपना जितना बड़ा होगा दोस्तों सपना जितना बड़ा होगा ना उतनी ही बड़ी तखली होगी और जितनी बड़ी तखलीपे होगी उतनी बड़ी काम्याबी होगी दोस्तों सर्धा ज्यान देती है नम्रता मान देती है और योगता इस्थान देती है पर तीनों मिल जाए तो व्यक्ति को हर जगे सम्मान देती है